अगर किसी के बाल 10-12 साल की उम्र से सफ़ेद होना शुरू हो जाते हैं थोड़ा-थोड़ा, तो यही एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि 20-25 साल तक पहुंचते-पहुंचते एटलीस्ट 40% बाल तो सफ़ेद हो ही जाएंगे। लेकिन क्या हो अगर इसका उल्टा हो जाए तो? ये मेरे साथ हुआ है। मेरे बाल 10-12 साल की उम्र से सफ़ेद होना शुरू हो गए थे और बहुत सारे बाल 20 साल की उम्र तक, 25 साल की उम्र तक बहुत सारे सफ़ेद भी हो गए थे, लेकिन अभी वापस से सारे बाल काले हो गए हैं। वाइट हेयर्स रिवर्स हुए हैं, वो कुछ रेमेडीज़ की बदौलत हुए हैं जो आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो अगर आपके बाल भी समय से पहले सफ़ेद हो गए हैं या फिर आप अपने बालों को लंबे समय तक काला बना के रखना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए ही है, क्योंकि आज की वीडियो में जो रेमेडीज़ मैं शेयर करने वाली हूँ ये आपके हेयर फॉलिकल में जो पिगमेंट सेल्स होती हैं उनको रिड्यूस नहीं होने देता। देखिए, जब हमारे हेयर फॉलिकल में मौजूद पिगमेंट सेल्स रिड्यूस होने लगती हैं तो उससे क्या होता है कि हमारे बाल जल्दी जल्दी सफ़ेद होना शुरू हो जाते हैं। लेकिन अगर वो पिगमेंट सेल्स रिड्यूस ना हो तो हमारे बाल लंबे समय तक काले बने रहते हैं। और अगर आपके बाल प्रीमेच्योर तरीके से सफ़ेद हुए हैं तो ये क्या करता है कि जो आपके हेयर फॉलिकल में पिगमेंट सेल्स हैं उनको एक्टिवेट करता है, जिससे कि जो बाल समय से पहले सफ़ेद हुए हैं वो काले भी हो जाते हैं। नमस्कार, मैं हूं गरिमा और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। मैं इस तरीके की बहुत सारी वीडियो शेयर करती हूं जो आपके बहुत काम की होती हैं। अगर आपको इस तरीके की रेमेडीज देखने में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है लेकिन अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि आपसे मेरी कोई भी वीडियो मिस ना हो जाए। अगर आपको मेरी रेमेडीज़, मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ लाइक ज़रूर किया करिए। आपके लाइक का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, तो आपका एक एक लाइक मेरे लिए कीमती है। तो अगर वीडियो अच्छी लग जाती है तो बिना लाइक के मत जाया करिए। अब चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू कर लेते हैं।
इस वीडियो में दो रेमेडीज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। जो पहली रेमेडी है वो एक बहुत ही अच्छा सा ऑयल मैं प्रिपेयर करने वाली हूँ और ये जो ऑयल है आपके बालों को काला भी बनाता है और रिग्रो भी करता है। इस ऑयल को बनाने के लिए आपको लेना है कलौंजी ऑयल या फिर आप कोई और भी ऑयल ले सकते हैं। हंड्रेड परसेंट प्योर होना चाहिए वो ऑयल और इडेबल होना चाहिए, मतलब आप उसे खा सकते हैं ऐसा ऑयल होना चाहिए, उसमें कोई परफ्यूम वगैरह नहीं होना चाहिए। अब इसमें आपको एक चम्मच के बराबर कलौंजी सीड का पाउडर डालना है। कलौंजी ऑयल और कलौंजी सीड हमारे बालों को काला बनाने में बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है क्योंकि इसके अंदर हेयर डार्कनिंग प्रॉपर्टी पाई जाती है। अब इसमें जो अगला इंग्रेडिएंट मैं ऐड कर रही हूँ ये ब्लैक सीसमी सीड का पाउडर है। काली वाली जो तिल आती है उसका मैंने पाउडर बना लिया है, उसको इसमें एक चम्मच के बराबर आपको डाल देना है। ब्लैक सीसमी सीड के अंदर भी ऐसे विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं जो हमारे हेयर फॉलिकल में मौजूद पिगमेंट सेल्स को एक्टिवेट करते हैं और मेलानिन का प्रोडक्शन अच्छे से होता है, जिससे कि हमारे बाल लंबे समय तक काले बने रहते हैं। Premature hair greying की शिकायत बिल्कुल भी नहीं होती। कलौंजी सीड और ब्लैक सीसमी सीड का कॉम्बिनेशन हमारे बालों को लंबे समय तक काला बना के रखता है। अब जो अगला इंग्रेडिएंट मैं इसमें यूज़ करने वाली हूँ वो अक्सर मैं अपनी रेमेडीज़ में यूज़ करती हूँ और ये है जटामांसी। एक ऐसी आयुर्वेदिक हर्ब है जटामांसी जो हमारे बालों को काला भी बनाती है, हमारे बालों की थिकनेस को इंक्रीज़ करती है साथ ही साथ बालों का पिगमेंट लॉस भी रोकती है, हेयर थिनिंग को भी रोकती है। तो इसको यूज़ करने के बहुत सारे फ़ायदे हैं। अगर आप अपने बालों को काला बनाने के साथ साथ लंबा और घना दोनों बनाना चाहते हैं तो जटामांसी अपनी रेमेडीज़ में यूज़ करना शुरू कर दीजिए अभी से। इसको आप अमेज़ॉन से ख़रीद सकते हैं। सारी चीज़ों का लिंक आपकी आसानी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। अगला इंग्रेडिएंट है मंजिष्ठा। मंजिष्ठा भी एक बहुत ही पावरफुल आयुर्वेदिक हर्ब है जो हिमालय पे पाई जाती है। इसके भी बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। ये भी हमारे बालों को काला बना के रखने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है।
मंजिष्ठा
मंजिष्ठा की सबसे अच्छी बात यह है कि ये हमारे बालों का पिगमेंट लॉस भी रोकता है और premature hair greying की शिकायत नहीं होने देता। उसके साथ साथ इसके अंदर बहुत सारे एक्टिव इंग्रेडिएंट्स होते हैं, न्यूट्रिएंट्स होते हैं, उसके साथ साथ मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ भी पाई जाती है जो कि डैंड्रफ को ख़त्म करने में कमाल का होता है। तो अगर आप अपनी स्कैल्प को हेल्दी बनाना चाहते हैं, इसका यूज़ ज़रूर करिएगा। अब एक चम्मच के बराबर मैंने गुड़हल के फूल का पाउडर ऐड किया है। गुड़हल का फूल हमारे बालों को रिग्रो करने में बहुत पावरफुल होता है। इसके अंदर हेयर डार्कनिंग प्रॉपर्टी भी पाई जाती है जो हमारे बालों को काला बना के रखती है। उसके साथ साथ इसके अंदर हेयर डाइंग प्रॉपर्टीज होने की वजह से ये हमारे बालों को जल्दी सफ़ेद नहीं होने देती, premature hair greying की शिकायत नहीं होगी अगर आप इस ऑयल को जो मैं बना रही हूँ रेगुलरली यूज़ करना शुरू कर देते हैं तो। अब इसमें मैंने फेनुग्रीक सीड का पाउडर डाला है एक चम्मच के बराबर। देखिए सारी चीज़ों की क्वांटिटी एक एक चम्मच ही रखनी है। मैं यहाँ पे 200 ml के बराबर ऑयल यूज़ कर रही हूँ, बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं यूज़ कर रही हूँ। लेकिन अगर आप चाहें तो ऑयल की क्वांटिटी भी बढ़ा सकते हैं और साथ ही साथ इन चीज़ों को एक एक चम्मच के बजाय डेढ़ डेढ़ चम्मच भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैंने यहाँ पे एक चम्मच के बराबर हिबिस्कस लीफ का पाउडर ऐड किया है। देखिए हिबिस्कस की जो लीव्स होती हैं वो हमारे बालों को काला भी बनाती हैं, रिग्रो भी करती हैं, डैंड्रफ को भी ख़त्म करती हैं। तो ये जो कॉम्बिनेशन है इन आयुर्वेदिक हर्ब्स का और इन पाउडर्स का, ये हमारे बालों के लिए कमाल का है। और ये जो ऑयल है स्पेशली बहुत ज़्यादा पावरफुल और इफ़ेक्टिव इसलिए है क्यों क्योंकि इस ऑयल को डायरेक्ट गैस पे मैं नहीं रख रही हूँ, इसीलिए इसकी जो गुडनेस है वो बिल्कुल भी ख़त्म नहीं होगी। इसके अंदर जो भी गुण हैं वो सारे रिस्टोर रहेंगे। जब हम लोग डायरेक्ट हीट करते हैं किसी भी ऑयल को तो उसके बहुत सारे न्यूट्रिएंट ख़त्म हो जाते हैं, बहुत सारे गुण उसके ख़त्म हो जाते हैं। लेकिन अगर आप इस तरीके से ऑयल बनाते हैं इसका कोई भी गुण ख़त्म नहीं होगा। अब इसको एक बॉटल में भर लेना है ग्लास के, और इसे आप चाहें तो धूप में रख सकते हैं। छांव में रखेंगे तो 20 दिन के लिए इन्फ्यूज़ करना है, धूप में रखेंगे तो 10 दिन में ये इन्फ्यूज़ हो जाएगा अच्छे से, क्योंकि धूप की जो किरणें हैं उनसे ये बहुत अच्छे से वार्म होता है और बहुत जल्दी इन्फ्यूज़ हो जाता है। अब देखिए इसको लगाने से पहले इसको गुनगुना गर्म करना है। क्यों गर्म करना है वो भी मैं बताऊंगी आप लोगों को। सबसे पहले इसको मैंने एक स्टील के कटोरी में ले लिया है और इसको गर्म पानी के कटोरी में रख दिया है।
ऑयल को गर्म करना इसलिए ज़रूरी है ताकि इसके जो मॉलिक्यूल्स हैं ऑयल के वो ब्रेक हो जाएं। ऑयल का मॉलिक्यूल बहुत बड़ा-बड़ा होता है। बिना गर्म किए जब आप इसे अपने स्कैल्प में बालों में लगाते हैं तो ये आपके हेयर फॉलिकल में एब्जॉर्ब भी नहीं होता, ना ही आपके हेयर क्यूटिकल में एब्जॉर्ब होता है। लेकिन इस तरीके से जब आप ऑयलिंग करते हैं तो अच्छे से ये आपके हेयर फॉलिकल्स में एब्जॉर्ब हो जाता है, हेयर क्यूटिकल में एब्जॉर्ब हो जाता है और उस ऑयल का आपको पूरा का पूरा फ़ायदा मिलता है। तो अच्छे से इस ऑयल को पूरे स्कैल्प में, पूरे बालों की लेंथ में लगा लेना है। सबसे पहले तो जब भी आप ऑयलिंग कर रहे हैं आपकी स्कैल्प और आपके बाल साफ सुथरे होने चाहिए। अब इतना अच्छा और इतना पावरफुल ऑयल लगाया है तो इस ऑयल को वॉश करने के लिए केमिकल वाला शैम्पू यूज़ मत कर लेना आप। आप इसी शैम्पू से अपना हेयर वॉश करना जो मैं शेयर करने वाली हूँ। ये बहुत ही पावरफुल शैम्पू है। इसके लिए सबसे पहले मैंने कायोलिन क्ले ली है, लेकिन भाई अगर आपके पास कायोलिन क्ले नहीं है तो परेशान मत होइएगा, मुल्तानी मिट्टी का यूज़ कर लीजिएगा, ठीक है। मैं कायोलिन क्ले का यूज़ कर रही हूँ क्योंकि कायोलिन क्ले हमारे बालों के लिए बहुत अच्छी होती है। ये हमारे स्कैल्प की डीपली सफाई भी करती है, जितना एक्सेस ऑयल होता है हमारे बालों में और स्कैल्प में सबको अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेती है। अब जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है दो चम्मच के बराबर अश्वगंधा। अश्वगंधा एक आयुर्वेदिक हर्ब है जो आपके बालों को समय से पहले बिल्कुल भी सफ़ेद नहीं होने देता। उसके साथ साथ ये आपके बालों को लंबे समय तक काला बना के रखने में बहुत ज़्यादा मदद करता है, क्योंकि ये आपके बालों का पिगमेंट लॉस रोक देता है, जो बाल में आपके पिगमेंट हैं उनको प्रिजर्व कर देता है, जिससे कि आपके बाल बहुत लंबे समय तक काले बने रहते हैं। अश्वगंधा के अंदर बहुत यूनिक तरीके का एंटीऑक्सीडेंट होता है, इसीलिए अश्वगंधा आपके बालों को काला बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। अब जो अगला इंग्रेडिएंट है ये हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा होता है और ये है बीट रूट का पाउडर। देखिए चुकंदर का जो पाउडर होता है ये हमारे बालों को लंबे समय तक काला बना के रखता है, क्योंकि उसके अंदर नेचुरल हेयर डाइंग प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं। इसके अंदर बहुत सारा विटामिन सी एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है जो कि हमारे हेयर फॉलिकल में होने वाले ऑक्सीडेटिव डैमेज को ख़त्म करता है, मतलब ऑक्सीडेटिव डैमेज से हमारे बालों को, हेयर फॉलिकल्स को प्रोटेक्ट भी करता है, जिससे कि हमें premature hair greying की शिकायत नहीं होती। अब इसमें जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये है शिकाकाई। मैंने यहाँ पे चार चम्मच के बराबर शिकाकाई का यूज़ किया है। अगर आपने हैवी हेयर ऑयलिंग की है तो आपको ज़्यादा मात्रा में शिकाकाई यूज़ करना होगा। शिकाकाई बहुत ही अच्छा सा नेचुरल क्लिनजर होता है, एक्सफोलिएटर होता है, जो हमारे स्कैल्प में किसी भी तरीके के एक्यूमुलेशन को ख़त्म करने का काम करता है, डैंड्रफ को ख़त्म करता है, premature hair greying से बचाता है, हमारे बालों को लंबे समय तक काला बना के रखता है। अब देखिए कुछ चीज़ें इसमें अभी और पड़ने वाली हैं, क्योंकि ये जो हमारा शैम्पू बनने वाला है बहुत ही पावरफुल बनने वाला है। अब इसमें जो अगला इंग्रेडिएंट मैं यूज़ कर रही हूँ ये है रीठा पाउडर। आप देख रहे हैं कम से कम मैंने एट मतलब आठ चम्मच के बराबर रीठा पाउडर इसमें ऐड किया है, क्योंकि मैंने अच्छी खासी ऑयलिंग की हुई है तो इसीलिए इतना तो क्वांटिटी इसका लगेगा ही, ताकि हमारे स्कैल्प से, बालों से ऑयल अच्छे से निकल जाए।
तो मैंने आठ चम्मच के बराबर रीठा पाउडर का यूज़ किया है। रीठा हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा होता है, बहुत ही माइल्ड नेचुरल क्लींजर है जो हमारे स्कैल्प की देखभाल भी करता है बालों को साफ सुथरा करने के साथ साथ। ये हमारे स्कैल्प में मौजूद नेचुरल ऑयल को ज़रा सा भी डिस्टर्ब नहीं करता। अब इसमें मैंने ऐड किया है मुल्तानी मिट्टी। मैंने यहाँ पे काओलिन क्ले और मुल्तानी मिट्टी दोनों का ही यूज़ किया है। अगर आपके पास काओलिन क्ले नहीं है तो सिर्फ मुल्तानी मिट्टी भी चलेगी। अब ये जो चीज़ आप देख रहे हैं ये है आंवला पाउडर। तो मैंने एक चम्मच दो चम्मच के बराबर आंवला पाउडर इसमें डाला हुआ है। आंवला हमारे बालों को काला बनाए रखने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है, उसके साथ साथ हेयर ग्रोथ में सपोर्ट करता है, premature hair greying को ट्रीट भी करता है। आंवला के अंदर ऐसी प्रॉपर्टी पाई जाती है जो हमारी बॉडी में पित्त दोष को बैलेंस करता है। स्पेशली ये जो चीज़ें, जितनी भी चीज़ें मैंने इसमें यूज़ की हैं, जब आप इसको एक्सटर्नली अप्लाई करते हैं तो आपकी बॉडी में जो भी गर्मी होती है उसको भी ये खींचता है। तो ये हमारी बॉडी में पित्त दोष को बैलेंस करता है, जिससे कि हमारे बाल समय से पहले बिल्कुल भी सफ़ेद नहीं होते, क्योंकि पित्त बहुत बड़ा रीज़न होता है premature hair greying के पीछे, या फिर मैच्योर हेयर ग्रेइंग भी अगर बहुत इमीडिएटली हो रही है, बहुत फास्ट स्पीड से हो रही है, तो उस, उसके पीछे कई बार पित्त दोष पाया जाता है। अभी देखिए जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट मैंने इसमें यूज़ किया है ये है नीम की पत्तियों का पाउडर। नीम के पत्ती के अंदर बहुत सारा vitamin E, antibacterial, antifungal, antiseptic और मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं। इसके अंदर बहुत सारा एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है। ये सारे ही प्रॉपर्टीज इसकी एक साथ मिलके हमारे बालों को समय से पहले सफ़ेद नहीं होने देती, डैंड्रफ को ख़त्म करती है, हेयर ग्रोथ में सपोर्ट करती है। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। अच्छा, इसमें मैंने फिर से थोड़ा सा रीठा पाउडर का इस्तेमाल किया है क्योंकि मुझे लग रहा था कि मैंने अपने बालों में ज़्यादा ऑयलिंग की है और एट टीस्पून इसके लिए सफिशिएंट नहीं है, इसीलिए मैंने चार चम्मच और इसमें रीठा पाउडर डाला हुआ है ताकि मेरे बालों से ऑयल बहुत अच्छे से निकल जाए। जब भी मैं ऑयलिंग करती हूँ तो ऑयल को मैं ओवरनाइट नहीं छोड़ती, क्योंकि कई बार मेरे साथ ऐसा होता है कि ऑयल ओवरनाइट छोड़ने से हेयर लॉस होने लगता है। इसीलिए मैं ऑयल बस एक घंटे या दो घंटे छोड़ती हूँ, उसके बाद इस तरीके का नेचुरल शैम्पू प्रिपेयर करती हूँ और इसी से अपना हेयर वॉश करती हूँ। तो अभी क्या करना है कि इसको सारे पाउडर्स को सबसे पहले तो अच्छे से मिक्स कर लीजिए। उसके बाद इसमें आपको डालना है पानी। गर्म पानी नहीं डालना है, साधारण पानी डालना है, ठीक है। अच्छे से इसमें पानी डालिए, लेकिन पानी डालने से पहले इसको मैं ट्रांसफ़र करने वाली हूँ लोहे के बर्तन में, क्योंकि लोहे के बर्तन में जब भी आप कोई हेयर मास्क बनाते हैं उसके अंदर नेचुरली बहुत सारा आयरन आ जाता है जो हमारे हेयर फॉलिकल्स को मिलता है और हमारे हेयर फॉलिकल्स अच्छे से काम करना शुरू करते हैं, क्योंकि एक्सटर्नली जब हमारे हेयर फॉलिकल को नरिशमेंट मिलती है तो भी वो बहुत अच्छे से काम करते हैं। अब आयरन के बर्तन में मैंने इसको डाल दिया है। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आपको इसका बहुत अच्छा सा पेस्ट बना लेना है और इसे भिगो के आप रात भर भी छोड़ सकते हैं, या फिर अगर आपको रात भर नहीं भिगोना तो एक घंटे भी चलेगा। तो मैं सिर्फ इसको एक घंटे के लिए भिगो देती हूँ। उसके बाद इसको मैं अपने पूरे स्कैल्प में, पूरे बालों की लेंथ में लगाऊंगी और मैं आप लोगों को दिखाऊंगी कि मेरे बाल क्लीन हुए कि नहीं। आपने देखा मैंने अच्छी खासी ऑयलिंग की थी अपने स्कैल्प में, हालांकि हैवी हेयर ऑयलिंग तो नहीं की थी, लेकिन अच्छे से अपने बालों में ऑयल लगाया था।
अगर आप नेचुरल शैम्पू से अपना हेयर वॉश कर रहे हैं तो ऑयलिंग आपको बहुत हैवी नहीं करनी चाहिए। अगर आपने बहुत हैवी हेयर ऑयलिंग की है तो आपको बहुत लंबे समय तक नेचुरल शैम्पू अपने स्कैल्प में, बालों में छोड़ना पड़ेगा। इसीलिए मैं बहुत हैवी हेयर ऑयलिंग नहीं करती हूँ, नॉर्मल जितनी ज़रूरत है उतनी करती हूँ। एक घंटे के लिए सिर्फ ऑयल छोड़ती हूँ अपने स्कैल्प में। उसके बाद इस तरीके का जो नेचुरल शैम्पू है इसको अच्छे से, जैसे आप मेहंदी लगाते हैं ना पूरे स्कैल्प में, पूरे बालों की लेंथ में, उसी तरीके से इसको भी अच्छे से पूरे स्कैल्प में, पूरे बालों की लेंथ में लगा लेना है। लगा के कम से कम मैं इसे तीन घंटे छोड़ती हूँ। देखिए वैसे भी समर्स में तीन घंटे छोड़ना कोई बड़ी बात नहीं है, बहुत जल्दी आपके स्कैल्प में ड्राई और आपके बालों में ड्राई भी हो जाता है। तो इससे क्या होता है कि जब भी आप इस चीज़ को लगाते हैं, ये पर्टिकुलर शैम्पू लगाते हैं जिसमें मैंने मिट्टी का यूज़ किया है, मुल्तानी मिट्टी, कालिन क्ले, तो ये जो मिट्टियां हैं जब सूखती हैं तो अच्छे से आपके स्कैल्प में और आपके बालों में मौजूद ऑयल को एब्जॉर्ब कर लेती हैं और आपके बाल बहुत अच्छे से क्लीन हो जाते हैं। जब ये गीला रहेगा फिर आप हेयर वॉश करेंगे तो ये अच्छे से ऑयल को एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगा। तो इसको सुखाना अपने स्कैल्प में, बालों में ज़रूरी है। तो अच्छे से पूरे स्कैल्प में, पूरे बालों की लेंथ में लगाइए, लगा के तीन घंटे छोड़िए। गर्मी के दिन में बहुत अच्छे से आपके बाल जल्दी से ड्राई भी हो जाएंगे और ठंडी भी नहीं लगेगी। अभी तो सब लोग चाहता है कि ठंडक कुछ मिले हमारे स्कैल्प में, कुछ ऐसी हो चीज़ जो ठंडक पहुंचाए, तो ये वही चीज़ है। फिर क्या करना है कि तीन घंटे के बाद नॉर्मल वाटर से आपको हेयर वॉश कर लेना है। आप देख सकते हैं मेरे बाल बहुत अच्छे से क्लीन हो गए हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी ना तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। ये आपके बालों को काला भी बनाता है, लंबा घना मजबूत भी बनाता है काला बनाने के साथ साथ। तो ये जो ऑयल है वो लगाना है पहले, उसके बाद ये शैम्पू लगा के अपना हेयर वॉश करना है। हफ्ते में जैसे आप ऑयलिंग करते हैं, शैम्पूइंग करते हैं, उसी तरीके से आपको इसे फॉलो करना है।
हाल ही में मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे एक बहुत ही अच्छा सा रेटिनॉल क्रीम शेयर किया है जो आपके स्किन को ग्लोइंग, हेल्दी, यूथफुल बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। अगर आपने इस वीडियो को मिस कर दिया है तो यहाँ पे क्लिक करके ज़रूर देखिएगा। ये थी मेरी आज की वीडियो, मुझे उम्मीद है कि आपको अच्छी लगी होगी। इस तरीके की और बहुत सारी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।